Hello, hello, hello. Good evening, everybody. My name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. So boss, issue of shares chapter का नाम है और इशू ऑफ शेयर्स का ये है Part-4। इसके पहले मैंने आपको issue at par and premium सिखाया, उसके बाद मैंने आपको कॉल्स इन एडवांस सिखाया, उसके ऊपर इंटरेस्ट कैसे निकालता है ये सिखाया, उसके बाद मैंने आपको दिखाया थर्ड वीडियो के अंदर कि कॉल्स इन अरियर का ट्रीटमेंट आप कैसे करेंगे और एक मिक्स क्वेश्चन भी कराया जिसमें calls in arrear, calls in advance दोनों के कॉन्सेप्ट लग रहे थे। आज हम बात करने जा रहे हैं अगले चैप्टर के बारे में जिसका नाम है इश्यू ऑफ शेयर्स। अगला चैप्टर, सॉरी, सेम चैप्टर के बारे में। हाउएवर इतना बड़ा टॉपिक है जो हमें पढ़ना है और वो फॉर श्योर आपके पेपर में आने ही वाला है। याद रखिएगा ISC के पेपर में शेयर्स पूरा 10 नंबर का आता है और सिंगल क्वेश्चन आएगा। तो हमें पढ़ना है आज की क्लास में फोरफीचर, री इशू और Capital Reserve. सबसे पहले मैं फोरफीचर बताने जा रहा हूं। तीन केस होते हैं फोरफीचर के, एक एक करके तीनों केसेस के बारे में समझाएंगे। देयर आफ्टर री इशू की एंट्री बताएंगे, Capital Reserve की एंट्री बताएंगे, फिर इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, ये बड़ा टॉपिक है तो इसके हो सकता है दो पार्ट आपको मिल रहे हों। आज के वीडियो में कॉन्सेप्ट और कुछ एग्जांपल्स, अगले वीडियो में कुछ ज्यादा इसके ऊपर क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे होंगे, तब जाकर आपको ये अच्छे से समझ में आ रहा होगा। ठीक है, फोरफीचर का मतलब होता क्या है जरा ये देख लेते हैं। मान लेते हैं कभी आपने कार खरीदी लोन के ऊपर and because of any damn reason आप कार के लोन के पैसे नहीं दे पाते हो, तो कार वो जो लोन वाली कंपनी होती है वो क्या करती है, वो आती है और आपकी कार लेकर चली जाती है, जिसको बोलते हैं हिंदी में कार खिंच जाना। अंग्रेजी में बोलते हैं शेयर्स के लिए सेम प्रोसेस को शेयर्स का फोरफीट हो जाना। असल मायने में मतलब क्या है, शेयर्स का कैंसिल हो जाना। फिर वो बैंक क्या करेगा, वो आपकी कार लेकर चला गया, वो वापस से मार्केट में दोबारा उसको बेचता है। ठीक है ना, उस प्रोसेस को अ, यहां पर बोलते हैं री इशू। शेयर्स भी कैंसिल करती है कंपनी अगर आप पैसे ना दे पाओ, फिर उन्हीं शेयर्स को दोबारा से मार्केट में इशू किया जाता है, उसे बोलते हैं री इशू ऑफ शेयर्स। अब इस प्रोसेस में कुछ फायदा होगा, अगर कोई फायदा होता है तो उसे Capital Reserve के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है, जो कि हम एंट्री के माध्यम से अभी सीखने जा रहे हैं। तो चलो फोरफीचर पढ़ने जा रहे हैं पहले केस के अंदर। पहला केस था forfeiture of shares which were issued at par. वो शेयर्स जो पार पे इशू हुए थे उनका फोरफीचर कैसे होगा। ऑपोजिट एंट्री पास होती है, लिखते हैं भाई मेरे साथ, share capital account debit to share forfeiture account to calls in arrear account.
ऑल राइट, क्या एंट्री हुई, क्या बात समझ में आ रही है आपको? Share capital account debit to share forfeiture to calls in arrear. अब शेयर कैपिटल में आता क्या है? शेयर कैपिटल में आता है कॉल्ड अप अमाउंट। क्या आता है भाई? Called up amount. Called up मतलब मान लेते हैं एक शेयर दस रुपए का है, सेकंड कॉल से पहले, सेकंड कॉल दो रुपए की थी, उसके पहले ही फोरफीचर हो गया, तो मैंने कितना कॉल्ड अप किया? आठ रुपए ही कॉल्ड अप किए हैं। तो शेयर कैपिटल में हमेशा क्या आएगा? कॉल्ड अप। मतलब एग्जैक्टली हिंदी लिटरल मीनिंग में लिखे तो जितना मांगा गया होगा वो शेयर कैपिटल में आएगा। सिमिलरली कॉल्स इन अरियर में क्या आएगा? अनपेड अमाउंट, जो नहीं मिला वो सब कहां पर आएगा? कॉल्स इन अरियर के अंदर। आप चाहो तो कॉल्स इन अरियर को बाइफर्केट करके भी लिख सकते हो। लेट्स से अगर किसी बंदे ने अलॉटमेंट नहीं दिया तो टू शेयर अलॉटमेंट लिख दिया, टू फर्स्ट कॉल लिख दिया, लाइकवाइज भी लिख सकते हो। चाहो तो एक साथ क्लब करके टू कॉल्स इन अरियर में भी लिख सकते हो, दोनों ही चीजें इक्वली सही हैं। शेयर फॉरफीचर में क्या आएगा? आइडियली आप जब क्वेश्चन करेंगे तो उसमें आप बैलेंसिंग फिगर लिखेंगे, मगर अगर कंसेप्चुअली देखें तो शेयर फॉरफीचर में वो होता है जो हमें मिल चुका है, तो whatever is received will be written under share forfeiture. तो क्या आपको एंट्री समझ में आई for forfeiture of shares which were issued at par? अब बढ़ते हैं अगले केस के ऊपर आते हैं, forfeiture of shares which were issued, which were issued at premium. उन शेयर्स का फॉरफीचर करने जा रहे हैं जो प्रीमियम पर इशू हुए थे। ठीक है, अब यहां पर दो केसेस होंगे, अब यहां पर भी दो केसेस निकल के आने वाले हैं। Let's say issued at premium है, इसके अंदर फर्स्ट केस है when premium is not received, when premium is not received, यहां पर वो अमाउंट आएगा, मतलब ये वो केस है जहां पर प्रीमियम मिला ही नहीं है। लेट्स से एक क्वेश्चन है जिसमें, अ, दस रुपए का शेयर था, बारह रुपए में इशू किया गया था, दो रुपए प्रीमियम था अलॉटमेंट के ऊपर, और उसने अलॉटमेंट में नहीं दिया, फर्स्ट कॉल भी नहीं दिया, सेकंड कॉल भी नहीं दिया। तो सिमिलरली हमको ये समझ में आ गया कि भैया प्रीमियम पे इशू हुआ था, लेकिन इस क्वेश्चन में प्रीमियम नहीं मिला है। नहीं मिला है तो उस केस में एंट्री क्या पास होगी, जल्दी से लिखो, share capital account debit, securities premium account debit, to share forfeiture, to calls in arrear. बात एकदम समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बेटा? सभी लोगों को एकदम क्लियर आ गया। यहां पर सिक्योरिटी प्रीमियम में क्या आएगा? जितना सिक्योरिटी प्रीमियम नॉट रिसीव्ड होगा वो। क्लियर है कि नहीं क्लियर? शेयर कैपिटल में क्या आता है मैंने आपको पहले बता दिया, जितना मांगा गया हो कॉल्ड अप अमाउंट। अब इसी में दूसरा केस है, दूसरा केस क्या है? Second case, when premium is received, मतलब क्वेश्चन में तो यह है कि शेयर्स को प्रीमियम पे इशू किया गया था, लेकिन फोरफीचर के समय प्रीमियम हमें मिल चुका है। अगर प्रीमियम मिल चुका है तो फोरफीचर की एंट्री में प्रीमियम को रिकॉर्ड नहीं करेंगे। एंट्री करेंगे क्या? Simple entry, share capital account debit to share forfeiture to calls in arrear. Short में लिख दिया है, समझ में आ जाना चाहिए आपको। क्लियर? एकदम समझ में आ गया। तो यही तीन केसेस हैं जो आपको दिमाग में बैठा के रखने हैं when it comes to forfeiture of shares. आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक इसी से रिलेटेड है, रीइश्यू ऑफ शेयर्स। रीइश्यू ऑफ शेयर्स मतलब हमने शेयर्स को वापस से मार्केट में रीइश्यू किए हैं। इसके भी तीन केसेस हैं। कैसे कैसे रीइश्यू कर सकते हैं? पहला केस, रीइश्यू एट पार। रीइश्यू एट पार, एट पार पे आपने रीइश्यू कर दिया, एंट्री क्या बनेगी? Bank account debit to share capital, bank account debit to share capital account. ये हमने रीइश्यू की एंट्री पास कर दी, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है। ये पार पे रीइश्यू हुआ, पार पे रीइश्यू का मतलब समझ रहे हो? लेट्स से अगर दस रुपए का शेयर है तो दस रुपए में ही मार्केट में रीइश्यू कर दिया। सेकंड केस क्या है? सेकंड है reissue at premium. Reissue at premium, premium में जब रीइश्यू करेंगे तो एंट्री क्या बनेगी? Bank account debit to share capital account to securities premium account. To security premium क्यों आ गया है? बिकॉज हमने दस रुपए की चीज उससे बढ़ाकर इश्यू कर दी, प्रीमियम पर इश्यू कर दी। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, सबको समझ में आ गया ये दूसरा केस भी। तीसरा केस लिखते हैं, at discount slash loss. Loss पे रीइश्यू कर देना या डिस्काउंट पर रीइश्यू कर देना, ये वो केस आ गया। तो इस केस में एंट्री क्या बनेगी, बहुत ध्यान से देखेंगे। Bank account debit share forfeiture account debit to share capital. ठीक है, शेयर फॉरफीचर में क्या आएगा? डिस्काउंट का अमाउंट। मान लेते हैं हमने दस रुपए की चीज को आठ रुपए में रीइश्यू कर दिया तो दो रुपए का डिस्काउंट स्लैश लॉस हो गया। अब याद रहे, कई बार क्वेश्चन में एक ये चीज लाइन लिखकर आती है, shares are reissued at maximum discount permissible by law. ऐसी लाइन लिखकर आएगी कि भैया जितना मैक्सिमम रेट है, जितना डिस्काउंट दे सकते हैं, वो उस पर हमने शेयर्स को डिस्काउंट पर रीइश्यू किया हुआ है। तो मैक्सिमम रेट कैसे निकालें, कोई इसका फिक्स रेट नहीं है।
इसको निकाला कैसे जाएगा? अब एक बात समझो, एक बात समझो, क्योंकि यहां पर ये क्रूशियल है तो मैं लिखवाता हूं। मैक्सिमम परमिसिबल डिस्काउंट क्या होगा? तो लेट्स से अगर एक दस रुपए का शेयर है, तीन एप्लीकेशन, तीन अलॉटमेंट, दो फर्स्ट कॉल, दो सेकंड कॉल, ऐसे हम लोग इशू किए थे। अब क्या हुआ उस केस में, लेट्स से हमें तीन रुपए केवल एप्लीकेशन का रिसीव हुआ है, अलॉटमेंट फर्स्ट और सेकंड कॉल नहीं रिसीव हुई है। इसका मतलब आउट ऑफ टेन रुपीज मुझे कितना ऑलरेडी मिल चुका है? तीन रुपए। तो मैं री इशू के समय मैक्सिमम डिस्काउंट दे सकता हूं जितना पैसा मुझे मिल चुका हो। मुझे क्योंकि तीन रुपए मिल चुके हैं, री इशू के समय मैं मैक्सिमम डिस्काउंट तीन रुपए का ही दे सकता हूं। यह है maximum limit permissible by law. Let's say अगर मुझे एप्लीकेशन और अलॉटमेंट दोनों मिल चुके थे, मतलब मुझे तीन और तीन छह रुपए मिल गए थे, तो री इशू के समय मैं मैक्सिमम डिस्काउंट कितना दे सकता हूं? छह रुपए। क्लियर? ये भूल जाते हैं बच्चे कई बार, तो मुझे लगा यहां पर बता देते हैं। समझ में आया? री इशू की मैंने आपको एंट्री निकाल दी, मैंने फोरफीचर की एंट्री लिखा दी, अब लास्ट एंट्री लिखने जा रहे हैं, वो है Capital Reserve. Capital Reserve, Capital Reserve की एंट्री होती है share forfeiture account debit to Capital Reserve, share forfeiture account debit to Capital Reserve. अगर फोरफीचर और रीइश्यू करते समय कोई फायदा हो गया तो उस फायदा को हम लोग ट्रांसफर करेंगे, कुछ प्रॉफिट हो गया उस प्रॉफिट को ट्रांसफर करेंगे हम लोग Capital Reserve के अंदर। अगर कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो ये एंट्री पास नहीं की जाएगी। सर आपने बहुत सारी बातें बता दी, हम हो गए हैं कंफ्यूज, कुछ क्वेश्चन कराओ ना। एक एग्जाम्पल लेकर आज सॉल्व कराते हैं, कल इसके ऊपर मतलब नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं बहुत सारे क्वेश्चंस लेकर आऊंगा ताकि आपकी इसकी जर्नी आसान कर सकूं। ठीक, <coughs> चलो एग्जाम्पल लेते हैं। OBG limited forfeited 1000 shares of rupees 10 each issued at par for non-payment of for non-payment of final call of 2 per share. Question में क्या बोला, एक ओबीजी लिमिटेड कंपनी है, उसने 1000 शेयर्स का फोरफीचर कर रखा है जो कि दस रुपए के थे, जिन्हें हमने पार पे इशू किया हुआ था। क्यों फोरफीचर किया जा रहा है? क्योंकि फाइनल कॉल का पैसा नहीं दिया है, दो रुपए नहीं दिए हैं। बात समझ में आया? Later the shares are reissued at 10 per share. Later these shares are reissued at 10 per share. अब मैं इसी क्वेश्चन को बार-बार चेंज कर करके पढ़ाऊंगा ताकि कॉन्सेप्ट एकदम कॉन्क्रीट हो सके, ठीक है। तो चलो फॉरफीचर की एंट्री पास करते हैं। सबसे पहले share capital account debit to share forfeiture account to calls in arrear. आप कॉल्स इन अरियर की जगह, कॉल्स इन अरियर की जगह आप टू फाइनल कॉल भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फॉरफीचर करते कितने शेयर्स का फॉरफीचर कर रहे हैं बेटा? 1000 शेयर्स का फॉरफीचर कर रहे हैं। कितना कॉल्ड अप है? पूरा ही कॉल्ड अप है क्योंकि फाइनल कॉल नहीं मिली है केवल, तो यहां पर आ जाएगा 10,000 रुपीस। कितना पैसा नहीं मिला है? 1000 शेयर पर 2 रुपए नहीं मिले, तो कितना नहीं मिला होगा? 2000 रुपीस। बैलेंसिंग फिगर कितना आ गया? 8000 रुपए। क्या ये बात समझ में आई? मैंने शेयर फॉरफीचर का अमाउंट कैसे निकाला है? बैलेंसिंग फिगर वो क्या होता है सर? इस 10,000 में से ये 2000 माइनस कर दिया, ये आ गया। समझ में आ रही है बात? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। अब कर रहे हैं हम रीइश्यू। रीइश्यू किस पर कर रहे हैं? सारे शेयर्स को रीइश्यू कर रहे हैं, किस पर? 10 रुपए पर। मतलब 10 का शेयर था, रीइश्यू भी 10 में ही किया जा रहा है। तो एंट्री क्या हो जाएगी? Bank account debit to share capital. कितने शेयर्स रीइश्यू कर दिए हमने? हमने शेयर्स रीइश्यू किए हैं 1000। कितने पर किए हैं? 10 रुपए पर किए हैं। तो यहां आ जाएगा 10,000, यहां आ जाएगा 10,000। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। अब लास्ट एंट्री, Capital Reserve में प्रॉफिट को ट्रांसफर करने की entry, third share forfeiture account debit to Capital Reserve. कितना प्रॉफिट हुआ? कितना प्रॉफिट हुआ? लॉजिकली अगर निकालने की कोशिश करें तो कंपनी को कितने पैसे मिलने चाहिए थे? भाई जरा देख, लॉजिकली अगर हम निकालें, कंपनी ने 1000 शेयर्स थे, 10 रुपए मतलब 10,000 रुपए उसको मिलने चाहिए थे। लॉजिकली 10,000 रुपए मिलने चाहिए थे। कंपनी ने जब फॉरफीट किया तो उसको पैसे कितने मिल चुके थे? ऑलरेडी 8,000 रुपए मिल चुके थे। कंपनी ने जब रीइश्यू किया तो उसको कितने पैसे मिल गए? 10,000 रुपए मिल गए। मतलब कंपनी को पैसे एक्चुअल में मिल कितने गए? 18,000। मिलने कितने चाहिए थे? 10,000। कितने का प्रॉफिट हो गया? 8,000 रुपए का। तो सिंपल 8,000 रुपए की अमाउंट यहां पर ट्रांसफर कर देंगे। तो मैं एकदम बेसिक सा क्वेश्चन कराया है, क्या आंखों के रास्ते दिल में उतरा? समझ में आई यहां तक बात? बढ़ाई जाए आगे गतिविधि। अब इसी क्वेश्चन को करा थोड़ा जाए चेंज। चलो भैया चेंज करते हैं, नोट कर लो, बहुत क्रूशियल टॉपिक है जो आप पढ़ रहे हैं।
अब मैं इसी क्वेश्चन को, इसी क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ और मैं री इशू की एंट्री में चेंजेस लाने वाला हूँ। मैं ये कर रहा हूँ रब, ये वाला अमाउंट कर रहा हूँ सब कुछ रब। अब जरा देखो क्वेश्चन में अगर लिखा होता क्या, later these shares are reissued at 12 per share, later these shares are reissued at 12 per share. इस बार शेयर को प्रीमियम पर रीइश्यू कर दिया, तब क्या एंट्री बनती? फोरफीचर की तो एंट्री में कोई चेंज नहीं, कोई चेंज होगा भी नहीं। सेकंड एंट्री क्या बनती? Bank account debit to share capital to securities premium. क्या ये बात समझ में आ रही है एंट्री? अच्छा भैया कितने में रीइश्यू कर दिया? 1000 शेयर्स रीइश्यू कर दिए 12 रुपए में, तो 1000 इंटू 12 कितना आ जाएगा? 12,000। अच्छा शेयर था कितने का? 1000 इंटू 10 कितना आ जाएगा? 10,000। और प्रीमियम कितने का है? 1000 इंटू दो, 2,000 रुपए। क्या ये बात समझ में आ गई? इस बार फायदा कितने का हो गया कंपनी को? Third entry, share forfeiture account debit to capital reserve account. Share forfeiture account debit to capital reserve. अब देखो भाई, मेरे को पहले 8,000 रुपए मिल चुके थे, मेरे को अभी 12,000 मिल गए, मुझे टोटल कितने पैसे मिल गए? 12 और 8 20,000। मिलने कितने चाहिए थे? 10,000। फायदा कितने का हो गया? 10,000 रुपए का। तो इस बार फायदा ट्रांसफर कर दिया जनरल रिजर्व में 10,000 रुपए। क्या ये 10,000 रुपए समझ में आए आप सभी लोगों को? कहां से आए? ये गलत है, ये 10,000 रुपए गलत है और यहां पर ये गलत क्यों है ये सीखना जरूरी है। बात समझ में आ रही है कैसे गलत है? आओ देखते हैं, आओ देखा जाए ये 10,000 कैसे गलत है। इस एंट्री को करते हैं सर्कल और एक और एग्जाम्पल लेते हैं, तब तुम्हें समझाते हैं ये कैसे होगा। सेम क्वेश्चन लेते हैं और सेम क्वेश्चन में लिखा है later 1000 shares are reissued at 8 per share. Question में बोला है इस बार शेयर्स को हमने रीइश्यू कर दिया है 8 रुपए पर, मतलब 10 की चीज को 8 रुपए में रीइश्यू किया गया है। तो भैया ये बताओ नुकसान कितने का? 10 की चीज को 8 में रीइश्यू किया गया, 2 रुपए का नुकसान। एंट्री क्या पास होगी रीइश्यू की? Bank account debit, share forfeiture account debit to share capital account.
वन थाउजेंड शेयर्स को आठ रुपए में रीइश्यू किया गया, यहां आ जाएगा आठ हजार। लॉस कितने का हो गया? One thousand into two, two thousand, और यहां कितना आ जाएगा? दस हजार। अब सीधा सीधा देखो भैया, कंपेयर कर रहे हैं, फोरफीचर की एंट्री में कितना पैसा मिला? आठ हजार रुपए। री इशू की एंट्री में कितने का नुकसान हो गया? दो हजार रुपए। तो थर्ड एंट्री क्या बनेगी? Share forfeiture account debit to capital reserve. तो आठ हजार में से दो हजार माइनस कर देंगे, आंसर कितना आएगा? छह हजार। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? इस तरह से आपको प्रॉफिट निकालना पड़ेगा, ठीक है। अब सेकंड एंट्री देखते हैं, जो हमने बोला गड़बड़ कैसे हो गया, बिकॉज सिक्योरिटी प्रीमियम अलग चीज होती है। फॉरफीचर कर रहे थे तो यहां पर कितना था? आठ हजार। री इशू किया, क्या यहां पर कोई शेयर फॉरफीचर है? नहीं, तो क्या माइनस कर दें? आठ हजार में से जीरो माइनस कर दें तो आंसर कितना आएगा? आठ हजार, दस हजार नहीं। ये ब्लंडर करता था बच्चा, इसलिए ये गलती करके इसको रेक्टिफाई किया गया है। तो तुम्हें करना क्या है, जो फोरफीचर वाला शेयर फोरफीचर है, जो रीइश्यू वाला शेयर फोरफीचर है, उन दोनों को माइनस करने के बाद प्रॉफिट या लॉस निकालोगे। क्लियर समझ में आ रहा है? मुझे लग रहा है आज की क्लास के लिए बहुत हो गया है। कल का जो वीडियो आएगा उसमें भर भर के हम क्वेश्चन कर रहे होंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर, ठीक है। और अगर आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओगे तो मैं कोशिश करूंगा कि क्वेश्चंस वाली क्लास एक लाइव कर ली जाए, ताकि तुम्हें एक आइडिया लग जाए कि पढ़ाई कैसी होती है हमारी लाइव बैचेस के अंदर। तो तुम्हें बस ये करना है कि कमेंट सेक्शन में लिखना है कि सर मुझे इस चैप्टर के क्वेश्चंस को लाइव पढ़ना है, ठीक है। तो चलो बॉस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep smiling and keep learning. Bye bye.